Welcome to Fantasy Council. तीन लाख से ज्यादा हो चुकी है अपनी एफसी फैमिली और ऐसे ही बढ़ाते जाओ, क्योंकि मेरा टारगेट है आईपीएल में कम से कम पांच लाख मेंबर्स हमारे पास होने चाहिए, हमारी फैमिली में होने के चाहिए कि नहीं होने चाहिए बताइए मित्रों, होने चाहिए नहीं होने चाहिए? होने चाहिए ना, तो फिर सब्सक्राइब कर देना। लेकिन पहले मैं आपको बताता हूं, पिछले मैच की वीडियो देखी जो मुंबई और राजस्थान के बीच में हुआ, वो मैच देखा कितना मजेदार हुआ। मुंबई ने आखिरी ओवर में जीत को राजस्थान के मुंह से छीन लिया। या तो आप बोल सकते हो संजू सैमसन की खराब कप्तानी रही, क्योंकि वहां पे उनके पास बॉलिंग ऑप्शंस थे, लेकिन जब सब पे मार ही पड़ रही थी तो कोई क्या कर सकता था। और रोहित शर्मा का वो कंट्रोवर्शियल आउट होना, बोल्ड होना, अपनी राय जरूर बताना यार कमेंट्स में, क्योंकि बहुत अलग चीज हुई थी। लोगों का कहना है अगर किसी और एंगल से चेक किया जाता तो शायद नॉट आउट दिया जाता, क्योंकि संजू सैमसन का ग्लव लगा था। तो बहुत सारी चीजें उस मैच में हुई और आईपीएल का हजारवां मैच यादगार बना हम लोगों के लिए। क्यों बन गया ज्यादा? क्योंकि हम लोगों ने उसमें बहुत कमाया। और सबसे बड़ी बात मैंने आपको क्या बोला था, रोहित शर्मा इस मैच में फेल होने वाले हैं। रोहित शर्मा को अपनी टीम में मत लेना, बिल्कुल मत लेना। आप जाके वीडियो देखोगे, मैंने रोहित शर्मा की जगह तिलक वर्मा को ले रखा था, और वीडियो तो मैं आपको बारह घंटे मैच से पहले दे ही देता हूं। तो वो चीज जब आप देखोगे तब आपको समझ आएगा कि आपने अगर वो वीडियो देख के, वीडियो मतलब पूरी सुन के बिना स्किप करे टीम नहीं बनाई तो अपना कितना नुकसान किया होगा। इसलिए मैं कहता हूं सारे वीडियोस इंपॉर्टेंट है, बहुत ध्यान से सुना करो। अब आज दिल्ली का मैच है भाई, गुजरात के साथ नरेंद्र मोदी स्टेडियम में मैच होने वाला है। और दिल्ली पिछले मैच में लगा मुझे दिल्ली की वापसी हो सकती है, लेकिन दिल के अरमा आंसुओं में बह गए। लेकिन कोई बात नहीं, आज ये मैच में बड़ा मजेदार होगा। हमारा ये होना चाहिए कमाना। पिछले मैच में दिल्ली के हमारा कप्तान कौन था? मिचेल मार्श। ग्रैंड लीग का कैप्टन ही हमारा कैप्टन था और एक तरफा सारे कॉन्टेस्ट जीता था, दस लाख से ऊपर जीता था, दस लाख बीस हजार रुपए में उस मैच में जीता था। अब आज इस मैच में आपको कमाना है तो सबसे पहले हमें अपनाना है, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को करें प्रेस, और साथ ही साथ वीडियो के अभी अभी के अभी अभी के अभी लाइक कर देना, क्योंकि लाइक करने से पता है फायदा क्या होता है, मजा आता है, देखने में मजा आता है लाइक्स का नंबर। सीधी बात बताता हूँ, कोई वो मोटिवेशन प्यार वाली चीज़ मैं ऐसे नहीं बोलता, लेकिन जब लाइक्स बढ़ते हैं ना तो अच्छा लगता है देखने में वीडियो को कि हाँ यार आज बहुत सारे लाइक्स आए हैं, दिल खुश हो जाता है। और जब आप कमा रहे हो तो इतना तो आपके लिए भी बनता है। सच्ची बात करूंगा, बिल्कुल सीधी करूंगा। तो सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को इसलिए प्रेस कर देना ताकि आपको पता लग जाए कि मैंने कब वीडियो डाली है और आप हमेशा अपने मैच में आके वीडियो को पूरा देख के कमा सके, कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सके, क्योंकि कॉन्टेस्ट ज्वाइन करके ही तो मेनली यहाँ पे कमाई होती है। फैंटेसी क्रिकेट है और कॉन्टेस्ट कहाँ पे ज्वाइन करने हैं, जहां पे मिले आपको महिंद्रा थार, टाटा टियागो, बुल्ट मिले और दुनिया भर के गैजेट्स मिले। एक्टिवा भी मिल रही है यहाँ पे, इतने एक्टिव हो जाओ कि एक्टिवा आप अपने घर ले जा सको। तो यहाँ पे जब इतने सारे प्राइजेज आपको मिल ही रहे हैं तो वेट किस चीज का कर रहे हैं आप?
जाओ डाउनलोड कर लो MyMaster11, ऊपर वाले का एक दिया हुआ बेहतरीन तोहफा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है और कहां पे है comment भी मैंने पिन किया हुआ है, वहां से डाउनलोड करो। इंडिया के सबसे कम कमीशन लेने वाले ऐप पे खेलना चालू करो, अपना फायदा उठाए। जितना ज्यादा खेलेंगे उतना ज्यादा फायदा होगा। और रेफर कोड यूज करना है एफ काउंसिल, और फिर कमाना शुरू करें, क्योंकि मैं तो यहाँ पे खेल रहा हूँ, एफसी फैमिली यहाँ पे बहुत पैसा जीत रही है, आप पीछे ना रहना, समझ गए। चलो देखते हैं आज ग्रैंड लीग में कौन से प्लेयर चलने वाले हैं, स्मॉल लीग में क्या होने वाला है, साथ ही साथ प्लेयर मैचअप्स क्या रहने वाले हैं। पिछले वीडियो में मैं प्लेयर मैचअप्स देना भूल गया क्योंकि संडे था ना भाई, हमारा एडिटर थोड़ा बिजी हो गया, कुछ प्रॉब्लम आ गई थी जिस वजह से वो मैचअप्स को ऐड नहीं कर पाया था। बट फिर भी हमने बहुत कमाया। मतलब ये आरसीबी एलएसजी वाले मैच की बात कर रहा हूँ, संडे को वीडियो बनाई थी ना मैंने, तो वहां पे थोड़ी गड़बड़ हो गई, लेकिन आज मैंने दोबारा ऐड करवा दिया मैचअप्स, ऐसे मैचअप्स जो आपको ग्रैंड लीग जिता सके। दिल्ली की प्लेइंग इलेवन क्या रहने वाली है? David Warner, Philip Salt. Philip Salt ने पिछले मैच में बहुत गदर मचाया, अच्छी बैटिंग करी। मिचेल मार्श ने बॉलिंग से भी बैटिंग से भी दिखा दिया कि क्यों वो इतने तगड़े ऑलराउंडर हैं। मनीष पांडे और प्रियम गर्ग, इन दोनों को लाया गया और इन्होंने फिर से दिखाया एक फ्लॉप शो, कुछ नहीं किया निकम्मों ने। Ripal Patel hard hitter batsman, बहुत तगड़ी हिटिंग ऐसा बोला गया, लेकिन करी नहीं। कुलदीप यादव, ईशांत शर्मा, मुकेश कुमार, एनरिक नॉर्के और अक्षर पटेल ने फिर से पिछले मैच में अच्छा करा था। सरफराज खान को अब जो बोलता है ना कि भाई बंदे को इंडियन टीम में लाओ, अब आपको आपका जवाब मिल गया होगा कि सरफराज खान को इंडियन टीम में क्यों नहीं लाया जा रहा है। डोमेस्टिक खेलना और इंटरनेशनल बॉलर्स को खेलना ना बहुत फर्क आ जाता है। जहां दिल्ली वो मैच जीत सकती थी ना, टॉप टू ने जैसा परफॉर्म किया था, और अक्षर पटेल जो एक बॉलिंग ऑलराउंडर है, एक बॉलिंग ऑलराउंडर इतनी अच्छी बैटिंग कर सकता है और जो ये प्रोफेशनल बैट्समैन है वो इतनी अच्छी बैटिंग नहीं कर रहे, तो समझ जाओ गड़बड़ इन्हीं प्लेयर्स में हो जाती है। मेहनत में गड़बड़ होगी, हर कोई तो विराट कोहली जितनी नहीं कर सकता ना, लेकिन इतनी तो करो कि मैच जिता सको। पावर प्ले में आपको देखने को मिलेंगे एनरिक नॉर्किया के साथ मुकेश कुमार, ईशांत शर्मा, और ये ही बॉलर आपको डेथ में नजर आएंगे बॉलिंग कराते हुए मिचेल मार्श के साथ, क्योंकि मिचेल मार्श ने अच्छा स्पेल डाला था। मिडल ओवर में दिखेंगे आपको कुलदीप यादव और अक्षर पटेल। ये रहने वाली है दिल्ली की बॉलिंग स्ट्रेटेजी। स्टैट्स चेक कर लेते हैं भैया ये कैसा परफॉर्म करते हैं। गुजरात के खिलाफ डेविड वार्नर जब पिछली बार आए थे तो सैंतीस रन मारे थे, इस वेन्यू पे इनके छह रन है। लास्ट पांच टी ट्वेंटी में पिछले दो मैचेस में फ्लॉप हो गया है। फिलिप सॉल्ट पिछले मैच में 59 बहुत गदर बैटिंग करी थी, काफी अच्छी बैटिंग करी थी। मिचेल मार्श को अगर आप देखोगे पिछले मैच में तिरसठ रन चार विकेट, हमारे कप्तान थे, दुनिया भर का पैसा जीते थे, और पिछले मैच में चार रन और एक विकेट लिया था इन्होंने गुजरात के खिलाफ। उसके बाद आते हैं मनीष पांडे, जिन्होंने पिछले मैच में एक रन मारा और मैच जीत सकती थी दिल्ली, लेकिन इनकी वजह से जीती नहीं। वेन्यू पे जीरो रन है, बहुत अच्छा स्कोर है। प्रियम गर्ग बस सिलेक्शन है, आईपीएल है तो खेलो। पिछले मैच में बारह, उससे पहले जीरो, उससे पहले छह, उससे पहले इकतीस।
खेलो। अक्षर पटेल, इन्होंने पिछले मैच में विकेट भी लिया, दो कैचेस भी पकड़े और उनतीस नॉट आउट भी मारे। मतलब इस बंदे के भरोसे ये दिल्ली का पिलर है। अब मैं आपको बोलना चाहूंगा ये बात, दो मैच में चवालीस रन है, गुजरात के खिलाफ विकेट इसलिए नहीं मिले क्योंकि उस दौरान लेफ्टी ज्यादा होते थे, साई सुदर्शन हो, फिर चाहे वो डेविड मिलर जो अभी दिल्ली में मैच हुआ था, ये दोनों आ गए थे तो मार पड़ना जायज हो गया था। सात मैच में बासठ रन इस वेन्यू पे और आठ विकेट भी ले चुके हैं। लेकिन बापू गुजरात के मैदान पे बहुत खेलते हैं, ये ध्यान रखना। ये चीज आपको बताई होगी, अक्षर पटेल और अहमदाबाद की लव स्टोरी एकदम गजब है। रिपल पटेल लास्ट पांच टी ट्वेंटी ग्यारह नाबाद, बहुत तगड़ी बैटिंग, मैच जिता के आ गए थे। कुलदीप यादव लास्ट पांच टी ट्वेंटी में इन्हें भी अब कुछ खास विकेट नहीं मिल रहे हैं और हेड टू हेड में दो मैच में एक विकेट है, वेन्यू पे तो विकेट भी नहीं है इनका। फिर आते हैं ईशांत शर्मा जो अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं, पिछले मैच में विकेट लेके गए थे। मयंक अग्रवाल का वेन्यू पे इनके पांच मैच में चार विकेट हैं जो ठीक ठाक है, मतलब बुरा भी नहीं बोल सकते, अच्छा भी नहीं बोल सकते। मुकेश कुमार पिछले मैच में इनके सिर पे ऐसा बल्ला खोला कि दो ओवर में अड़तीस रन बना दिए और भाई साहब के ओवर कट गए। हेड टू हेड में इनके बयालीस रन देके कोई विकेट नहीं। उसके बाद आते हैं एनरिक नॉर्के, जिन्होंने पिछली बार गुजरात के खिलाफ दो विकेट लिए थे और पिछले पांच टी ट्वेंटी में इनके सिर्फ चार ही विकेट है। अगर इस लाइनअप में कोई चेंज हुआ, मेरी टीम में लाइनअप की वजह से कोई चेंज हुआ, तो वो मैं आपको कहां बताऊंगा, टेलीग्राम पर। देखो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके रख लो, वहां पे आपको सारी Updates मैं देता हूं। जैसे ये अपडेट भी मैं देता हूं कि भाई मैं तो वीडियो वाली टीम से खेलने वाला हूं, तो इसका मतलब आपने वीडियो देखी हुई है तो आपको टीम भी पता है। वो आलसी लोग जो स्किप करते हैं, जो कॉपी पेस्ट के जमाने में आज भी जी रहे हैं, मैं आपको बता रहा हूँ फैंटेसी क्रिकेट आप लोगों के लिए नहीं बना है। मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप फैंटेसी गेमिंग छोड़ दें क्योंकि आपका सिर्फ इसमें नुकसान ही होगा। और अगर आप कॉपी पेस्ट वाले नहीं हैं, मेहनत करने वाले हैं कि भाई दिन के मैं डेढ़ से दो घंटे तो अगर मुझे इस मैच में हजार रुपए भी कमाने हैं ना, मतलब दिन का हजार रुपए भी कमाना है, तो इंसान मजदूरों को जाके देखो, वो बंदे बारह बारह घंटे ईटेड होते हैं सर पे। और आप लोग सोचते हो कि मस्त पंखे के नीचे, एसी के नीचे बैठो, सामने टीवी चलाओ और हजार रुपए आ जाएंगे किसी की टीम को कॉपी पेस्ट करके, तो ऐसा तो जिंदगी में कभी नहीं हुआ और ना होगा। और अगर आप एक डेढ़ घंटे निकाल सकते हो अपने, तो फिर आपके लिए फैंटेसी क्रिकेट बना है, समझ गए। तो बिना स्किप करे सुना करो सारी चीजें, और साथ ही साथ टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना। और वो बंदे जो comment करते हैं कि भाई मुझे पैसे दे दो, मेरे पास पैसे नहीं है, मेरी मदद कर दो, तो मैं आप लोगों के लिए पचास हजार का गिव अवे हर मैच में ला रहा हूं। पचास हजार रुपए कम नहीं होते हैं और वो अपनी जेब से जाता है। तो जब आपको मैं पचास हजार का गिव अवे दे रहा हूं, उसे ज्वाइन करा करो जिस भी ऐप पे हो। मैं नहीं कहता कि भाई अगर MyMaster11 पे है वहां भी खेलो, और अगर किसी दूसरे ऐप पे तो वहां भी खेलो। मैं तो हमेशा सजेस्ट करता हूं ये चीज, कोई सा भी इन्फ्लुएंसर गिव अवे आपके लिए लाए उसको छोड़ना नहीं है। तो डाउनलोड कर लेना वो ऐप सारे जहां पे गिव अवे हो, और साथ ही साथ ज्वाइन कर लेना टेलीग्राम चैनल। डिस्क्रिप्शन में मैंने इसका लिंक डाला हुआ है, उस पर आप टैप करेंगे, सीधा लैंड करेंगे हमारे टेलीग्राम चैनल पे, वहां से आप ज्वाइन कर सकते हैं। हो गया क्लियर? तो टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करना, Fantasy Counsel के नाम से है, दो लाख अस्सी हजार के करीब पहुंच रहे हैं। आईपीएल में तेजी से बढ़ रही है हमारी पब्लिक क्योंकि प्रिडिक्शंस अच्छे जा रहे हैं। और सीधी बात बोल रहा हूं, ये है सीधी बात कि भाई सच बोल के तुम लोग भी झूठी तसल्ली में नहीं रहोगे कि मैं आपको बोलूं करोड़ों जीत जाओगे, करोड़ों जीत ही नहीं सकते अगर आप सोच रहे हो कि बस कॉपी पेस्ट करके मुझे कोई टीम दे दे और मैं करोड़ों जीत जाऊं, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा।
मेरी बात मान सोचोगे तो पागल बना रहा है, दूसरी वीडियो में जाओगे, चलो कोई आपको खींच भी रहा होगा, आपका पागल बना भी रहा होगा, तो आपको आईपीएल में समझ आ जाएगी कि कौन बंदा सही बोल रहा था, कौन बंदे के चक्कर में तुम फंस गए, समझ गए। तो भैया ये ज्ञान यही मिलेगा, सब्सक्राइब जरूर करना, और जब तक क्रिकेट चलेगा तब तक ये ज्ञान भी यही मिलेगा, टीम्स भी यही मिलेगी, अनबीटन प्रेडिक्शंस भी यही मिलेगी। गो टू चैनल बना लो अपना, गो टू मतलब जब भी कहीं परेशानी हो सीधा आ जाओ, वीडियो देख लो। गुजरात की प्लेइंग इलेवन क्या रहने वाली है? गुजरात की प्लेइंग इलेवन में ओपनर्स रहने वाले शुभमन गिल, अहमदाबाद के राजा, रिद्धिमान साहा, हार्दिक पांड्या, विजय शंकर, आजकल थ्री डी प्लेयर फॉर्म में, अलग ही लेवल की फॉर्म में, बढ़िया बल्ला बजा रखा है। डेविड मिलर, अभिनव मनोहर, राहुल तेवतिया, राशिद खान, मोहित शर्मा, मोहम्मद शमी, नूर अहमद। आपको एक और चीज बता देता हूं, अगर आप दिल्ली हार गई तो टूर्नामेंट से बाहर हो जाएगी। अब दिल्ली के लिए मैंडेटरी है बचे हुए सारे मैचेस जीतना, जो कि नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है जैसी टीम देखी जा रही है। लेकिन दिल्ली आज इस मैच में पूरा डोमिनेट करने की कोशिश तो करेगी एटलीस्ट। तो अब मैं आपको बताता हूं यहाँ पे पावर प्ले मिडल ओवर्स में कौन आने वाले हैं। पावर प्ले में दिखेंगे आपको शामी, शामी के साथ हार्दिक पांड्या और जे लिटिल, वो आ जाएंगे, वो इंपैक्ट प्लेयर होते हैं, उनको खिलाया ही जाता है। मिडल ओवर्स में नूर अहमद, डेथ में आपको दिखेंगे मोहम्मद शमी, मोहित शर्मा, जोशुआ लिटिल, और मिडल ओवर में दिखेंगे आपको राशिद खान। पांच छह बॉलर से ये करते हैं हमेशा। राहुल तेवतिया की इनको खास ज़्यादा जरूरत पड़ती नहीं, बल्ले से राहुल तेवतिया आज थोड़ा परफॉर्म कर सकते हैं, क्योंकि मैं मान के चल रहा हूं आज गुजरात कहीं ना कहीं चोक करेगा इस मैच में, तो राहुल तेवतिया की बैटिंग आ भी सकती है। शुभमन गिल दो मैच में 98 रन है दिल्ली के खिलाफ, वेन्यू पे आठ मैच में 426 रन, देख रहे हो 50 से ऊपर की एवरेज, छप्पन पैंतालीस उनतालीस तिरसठ एक सौ छब्बीस नाबाद। गिल का मामला है दिलबर, अहमदाबाद में मैच और गिल ना चले ऐसा बहुत ही रेयर होता है। रिद्धिमान साहा वेन्यू पे अच्छा नहीं करते, पांच मैच में सिर्फ छप्पन रन है, हेड टू हेड में चौदह रन है, दिल्ली के खिलाफ भी ये नहीं चलते। तो कीपर के सिलेक्शन में हम थोड़ा सॉर्टेड हो जाते हैं, साहा या सॉल्ट, हम सॉल्ट के लिए जा सकते हैं। उसके बाद आते हैं हार्दिक पांड्या, दिल्ली के खिलाफ दो मैच में 36 रन है, एक विकेट है, वेन्यू पे 11 मैच 12 विकेट 199 रन, अच्छा करते हैं ये भी। विजय शंकर थ्री डी प्लेयर, पता नहीं क्या खा लिया इन्होंने, पिछले मैच में इक्यावन नाबाद के के आर के खिलाफ, उससे पहले एक तिरसठ रन की पारी भी खेली थी इसी वेन्यू पे, तीन मैच में 109 रन है और दिल्ली के खिलाफ दो मैच में बयालीस रन है और बॉलिंग भी कराई थी, मजे की बात। डेविड मिलर, इनकी जरूरत पड़ती भी है, इनकी जरूरत ज्यादा पड़ती भी नहीं है, जब पड़ती है जब 25-30 रन रहते हैं और ये आके नॉट आउट मैच खत्म कर देते हैं। दिल्ली के खिलाफ दो मैच में इक्यावन रन है, दोनों में नॉट आउट है, एक में इकतीस नाबाद, एक में बीस नाबाद। लास्ट पांच टी अगर आप देखोगे बत्तीस छियालीस छह छियालीस सत्रह नाबाद, पांच मैच में एक सौ अस्सी रन, लेकिन ये एवरेज बहुत ऊपर है, पचास से भी ऊपर पहुंच जाती है अगर आप नॉर्मली देखोगे नॉट आउट की वजह से।
अभिनव मनोहर बयालीस तीन सत्ताईस चौदह, इनका टूर्नामेंट ऐसा चल रहा है कि कभी मारूंगा तो इतना मारूंगा कि तुम परेशान हो जाओगे, और कभी ऐसे दिखा दूंगा कि मैं तो पिछले मैच में शायद तुक्के से चला था <laughs> और पिछले मैच में कैच भी छोड़ के आए हैं भाई साहब। राहुल तेवतिया दो मैच में चौदह रन है, ना तो बल्लेबाजी आ रही ना ज्यादा बॉलिंग आ रही, बस खेल ले मस्त खेल ले। वेन्यू पे अभी रिसेंटली बीस रन नाबाद भी मारे थे। राशिद खान दिल्ली के खिलाफ दो मैच खेले, उसमें चार विकेट लेके गए हैं, पांच मैच में इनके टोटल दस विकेट है इस वेन्यू पे। और दिल्ली का मिडल ऑर्डर आप जानते ही हो, राशिद खान के सामने फंसेगा ही फंसेगा। मोहित शर्मा तीन मैच में दो विकेट। उसके बाद आते हैं मोहम्मद शमी, आठ मैच में नौ विकेट, दिल्ली के खिलाफ दो में पांच विकेट। दिल्ली भी इनकी लवर है, सीधा आते हैं विकेट चटकाते हैं, पहले दिल्ली की तरफ से खेलते थे। वेन्यू पे दो मैच में अभी तक चार विकेट ले चुके हैं नूर अहमद, और इनका नूर कम नहीं हो रहा है। बैटिंग के लिए अच्छी पिच आपको मिलने वाली है, बढ़िया बल्ले पे आएगी, एक हाई स्कोरिंग एनकाउंटर आप एक्सपेक्ट करो। डेथ के बॉलर्स को यहाँ ज्यादा विकेट मिलते हैं, मतलब फास्टर्स को। रिसेंट मैच उठा के देखें, गुजरात दो सौ सात, एम आई एक सौ बावन पे नौ, पंद्रह विकेट गिरे, आठ स्पिनर्स को, छह पेसर्स को। यहाँ पे सात पेसर्स को मिले चौदह में से और पांच स्पिनर्स को दो रन आउट हुए हैं। गुजरात एक सौ सतहत्तर, आर आर वन सेवेंटी नाइन, तो हाई स्कोरिंग भी चेज हो रहे हैं। गुजरात दो सौ चार, के के आर दो सौ सात। ये तो मैच खैर आइकॉनिक मैच है, अब ये हिस्ट्री लेन में चला जाएगा क्योंकि इसमें रिंकू सिंह ने पांच छक्के मारे थे। पर यश दयाल अपने तबीयत खराब करके बैठा है भाई हमारा, जल्दी सही हो जाओगे यार, कोई नहीं, छक्के तो लगते रहते हैं। आठ में से छह जीत चुके हैं। MVP Hardik Pandya, top three batsman Gill, Shankar आ चुके हैं यहाँ पे मिलर के साथ। सरप्राइजिंगली यहाँ पे हार्दिक पांड्या का नाम नहीं है। टॉप थ्री बॉलर्स में आते हैं राशिद खान, नूर अहमद, मोहम्मद शमी। बेस्ट नॉक आई थी गिल के बल्ले से चौरासी रनों की, राशिद खान ने तीन विकेट लिए थे, वो तो बेस्ट मैच। खैर दोनों मैच ही अभी तक गुजरात ही जीती है अभी तक इनके बीच में जो हुए। और उसमें मैं बताता हूँ क्या हुआ था, दिल्ली एक सौ बासठ, गुजरात एक सौ तिरसठ, छह विकेट से जीत गए। और अभी दिल्ली में भी हरा के गए हैं, गंदे लोग हैं। आठ में से दो जीते हैं, छह हारे हैं, ऐसे रेसिप्रोकेट कर लो तो गुजरात का ग्राफ अगर उल्टा करोगे तो वो आपको दिल्ली का नजर आएगा। आठ में से ये दो जीते हैं। एमवीपी इनके अक्षर पटेल है, टीम रेटिंग सात है, और मेरे को बहुत ही बुरा लगता है जब दिल्ली हारती है। टॉप थ्री बैटर्स में वार्नर, मार्श, अक्षर पटेल बैट्समैन में भी दिखेंगे, अक्षर पटेल आपको बॉलर में भी दिखेंगे, टॉप थ्री बॉलर्स में भी। कुलदीप यादव और नॉर्किया के साथ बेस्ट नॉक आई थी डेविड वार्नर के बल्ले से पूरे सैंतीस रनों की, और बेस्ट स्पेल आया था एनरिक नॉर्किया का पूरे दो विकेटों का। बाकी दिल्ली की लगी पड़ी है। और अब दिल्ली पता है क्या करेगी, मैं आपको बताता हूं, बहुत गजब बात। अब दिल्ली पार्टी स्पॉइलर बनेगी। हमारे पास खोने को कुछ है नहीं, हम या तो पेलेंगे या पिलेंगे। और इस चक्कर में दूसरी जो टीम है ना, अब वो परेशान होगी, इस बात की मैं गारंटी दे सकता हूं। ऐसी टीम जलील हरकतें करनी शुरू कर देती है कि भैया मेरा नहीं तो तेरा नहीं, वो होने वाला है अब दिल्ली की टीम की तरफ से। टॉप फाइव बैट्समैन में अगर आप जा रहे हैं ग्रैंड लीग में तो मैं आपको कुछ दस प्लेयर्स बताता हूं, उसमें से आप मान के चलो सात आठ प्लेयर ड्रीम टीम में मिलेंगे। Shubman Gill, Miller, Warner, Marsh, Axar Patel, Rashid Khan, Noor Ahmad, Shami, Nortje. तो नौ प्लेयर मैंने आपको बता दिया। अक्षर पटेल रिपीट हुआ है क्योंकि बॉलिंग बैटिंग से दोनों से ही अच्छे पॉइंट्स दे रहे हैं। इनको उठाओ, फायदा मिलेगा।
अभी तक दो मैच खेले गए हैं, दोनों गुजरात ने जीते हैं और दोनों बार मतलब डिफेंड भी कर लिया, चेस भी कर लिया, दिल्ली की हालत पतली कर दी। प्लेयर मैचअप देखें अब क्या रहने वाले हैं। हाँ, मैं एक और चीज बता देता हूं, इस वीडियो में अगर आपको चाहिए तीन हजार रुपए का फ्री पेटीएम कैश बिना कुछ करे, लेकिन कुछ करना तो पड़ेगा ना जनाब, तो क्या करना है आपको वो मैं बता देता हूं। सबसे पहले तो हम पंद्रह प्रिय कमेंट्स को देते हैं तीन हजार रुपए का पेटीएम कैश। बेस्ट कमेंट को हमारी वाईटी टीम सेलेक्ट, वाईटी मतलब यूट्यूब टीम सेलेक्ट करेगी और जिसके होंगे सबसे बेस्ट कमेंट उसको मिल जाएगा तीन हजार रुपए का पेटीएम कैश। लग जाओ, ऐसे कमा लो, ऐसे नहीं तो वैसे सही। अब करते हैं हम बात मैचअप्स की। ये वो मैचअप्स होते हैं जो आपकी टीम को यूं बनाने में हेल्प करते हैं, मतलब आप देख रहे हो वीडियो और आपके आधे प्लेयर क्लियर हो गए माइंड में कि किसको लेना है किसको नहीं लेना है। अब हम करते हैं गुजरात के बैट्समैन वर्सेस दिल्ली के बॉलर्स। रिद्धिमान साहा मार्च को ज्यादा नहीं खेल पाए क्योंकि कभी बैटिंग आई नहीं इनके सामने। नॉर्किया के आगे नौ बॉल में नौ रन और दो बार घुटने टेक दिए। अक्षर पटेल की चौदह बॉल में सत्ताईस रन, ईशांत शर्मा की छह बॉल में तीन रन एक बार विकेट और कुलदीप यादव की चौदह बॉल में पच्चीस रन एक बार विकेट। तो रिद्धिमान साहा दिल्ली के बॉलर्स के आगे स्ट्रगल करते हैं। शुभमन गिल की बात करूं तो ये नॉर्किया के आगे इक्कीस बॉल चौंतीस रन दो विकेट, अक्षर पटेल की इक्यावन बॉल में बहत्तर रन, ईशांत शर्मा की चौबीस में छत्तीस और कुलदीप यादव की अट्ठारह में उनतीस। उसके बाद आते हैं हार्दिक कुंफू पांड्या, मिचेल मार्श की एक बॉल खेली उसी पर आउट हो गए थे। एनरिक नॉर्किया अट्ठाईस बॉल सैंतालीस रन एक विकेट, अक्षर पटेल सत्रह बॉल अट्ठारह रन एक विकेट। फिर आते ईशांत शर्मा बारह बॉल में बाईस रन, कुलदीप यादव को सिर्फ एक बार विकेट दिया। तो हार्दिक पांड्या एवरेज परफॉर्मेंस देते ही देते हैं दिल्ली के आगे। विजय शंकर, क्या हार्दिक थे ना, हाँ, विजय शंकर मिचेल मार्श को एक बार अपना विकेट फेंक चुके, नॉर्किया की सिर्फ तीन ही बॉल खेली है, अक्षर पटेल को एक बार अपना विकेट दे चुके, एक बार कुलदीप यादव को और ईशांत शर्मा को एक भी बार नहीं दिया। तो मिडिल ऑर्डर जो है ना वो गुजरात का भी वीक ही कंसिडर करो आप। डेविड मिलर, मिचेल मार्श की दस बॉल आठ रन, एनरिक नॉर्किया की छब्बीस बॉल पच्चीस रन एक विकेट, अक्षर पटेल की बत्तीस बॉल में चौवन रन मारे और एक बार, क्योंकि लेफ्ट आर्म का थोड़ा फैक्टर आ जाता है, ये भी लेफ्ट ही है वो भी लेफ्ट ही है, मारो। ईशांत शर्मा की नौ बॉल में छब्बीस रन, यहाँ कोई लेफ्ट ही नहीं है, यहाँ ईशांत शर्मा लॉर्ड होते थे उस टाइम के जब इन पे बल्ला बजा करता था। और कुलदीप यादव की बीस बॉल में छब्बीस रन। अब आप यहाँ पे एक चीज नोटिस करिए, एनरिक नॉर्किया ने लगभग सबको आउट किया हुआ है, तो एक की प्लेयर आपको यही मिल गया एनरिक नॉर्किया। मैचअप से ये चीज निकालनी चाहिए। अब आप देखो राहुल तेवतिया को भी नॉर्किया ने आउट कर रखा है, अक्षर पटेल ने एक बार आउट कर रखा है, कुलदीप यादव और ईशांत शर्मा को ज्यादा उन्होंने खेला नहीं है। दिल्ली के बल्लेबाज वर्सेस गुजरात के bowlers, David Warner versus Mohammed Shami, छिहत्तर बॉल में दो बार लेकिन एक सौ सात रन मारने के बाद आउट हुए। अल्जारी को नहीं खेले, राशिद को अब ये शुरू करेंगे खेलना क्योंकि इस जर्सी में वहां तक बैटिंग ही नहीं पहुंची दिल्ली की तरफ से गुजरात के अगेंस्ट में। वैसे राशिद को ये बहुत खेले हैं और इनफैक्ट ये तो टीममेट भी होते थे जब सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ से खेलते थे। तो डेविड वार्नर राशिद खान को अच्छा खेलते हैं जनरली। हार्दिक पांड्या के अठारह बॉल में सत्ताईस रन और मोहित शर्मा की पचपन बॉल में सौ रन, तो डेविड वार्नर चलते हैं इनके आगे। मिचेल मार्श को अगर आप देखोगे, मोहम्मद शमी को एक बार अपना विकेट दे चुके हैं, राशिद खान को कभी विकेट नहीं दिया और बाकियों को इतना खेला नहीं है।
मनीष पांडे शामी को दो बार, राशिद की 16 बॉल में 12 रन, दो बार हार्दिक पांड्या को, और मोहित शर्मा को मारा है 30 बॉल में 44 रन। मतलब सीधा सीधा कंसेप्ट ये, आओ मेरा गिफ्ट है एक विकेट, वो आप ले सकते हैं। ऐसा ही चल रहा है मनीष पांडे का अभी तक टूर्नामेंट। अक्षर पटेल की बात करूं तो मोहम्मद शमी 16 बॉल 24 रन एक बार विकेट, राशिद खान को दो बार दे चुके हैं, हार्दिक पांड्या को एक भी बार नहीं दिया और मोहित शर्मा को अब खेलेंगे। तो हम बोल सकते हैं कि अक्षर पटेल भी बैटिंग में यहाँ पे आके स्ट्रगल करने वाले हैं। अब बात करते हैं आज के की प्लेयर्स की। अक्षर पटेल अक्षर पटेल एक की प्लेयर हैं। कौन से केस में? अगर साई सुदर्शन नहीं खेलते हैं तो फिर तो ये विकेट भी लेंगे, बैटिंग से भी परफॉर्म करेंगे, इनका होम ग्राउंड है ये, ये ध्यान रखना। हार्दिक पांड्या अगर बॉलिंग करा रहे हैं ना तो ये भी मतलब आज ऑलराउंडर्स का गेम रहने वाला है और हार्दिक पांड्या काफी अच्छा परफॉर्म करने वाले हैं इस मैच में। बैटिंग से मुझे ज्यादा लग रहा है अगर मैं बोलूं तो। मिचेल मार्श फॉर्म में आ चुके हैं, पिछले मैच में तिरसठ, चार विकेट, पच्चीस रन, यहाँ पे यहाँ पे एक विकेट, यहाँ पे दो विकेट। तो ओवरऑल ड्रीम टीम का पार्ट ऑलमोस्ट 70% हर मैच में बन रहे हैं और इस मैच में भी बनने के चांसेस हैं। हेड टू हेड में चार रन एक विकेट ये लेके गए थे। शुभमन गिल की अगर मैं बात करूं, अहमदाबाद में मैच और गिल ना चले, मैंने ऐसा बहुत कम देखा। हो सकता है ना चले, लेकिन हम लोग अपने चांस वहां लेंगे जहां हमें ज्यादा पॉजिटिविटी नजर आए। डेविड वार्नर के बल्ले से मुझे आज नजर आ रहे हैं तीस से पचास रन कम से कम, तो डेविड वार्नर को तो मैं टीम में रखूंगा ही। और आज मुझे लग रहा है डेविड वार्नर का एक अलग रूप देखने को मिलेगा, ताबड़तोड़ वाला, क्योंकि खोने को कुछ है नहीं ना, तो वो चीज हमें डेविड वार्नर के बल्ले से दिख सकती है। कैप्टन वाइस कैप्टन ऑप्शन में देखो, कैप्टन के ऑप्शन में सबसे बेस्ट आज है Hardik Pandya, David Warner, Mitchell Marsh. इन तीन में से ही कोई कैप्टन निकलने वाला है और हाई चांसेस है डेविड वार्नर, इन तीन में से कोई आ सकता है। डेविड वार्नर के चांसेस आज ज्यादा है, मुझे लगता है बैटिंग से थोड़ा अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं डेविड वार्नर, ज्यादा टाइम तक इनका बल्ला खामोश नहीं रहता है। वाइस कैप्टन में अक्षर पटेल बहुत बढ़िया ऑप्शन है। शुभमन गिल को तो भैया ट्राई करना ही करना है, रीजन हमें पता है। दिल्ली पहले बॉलिंग करे तो अक्षर पटेल को आप अपना वाइस कैप्टन जरूर रख सकते हैं। और फिर आते हैं Philip Salt. Philip Salt form में आए हैं, एक बैटिंग विकेट इन्हें मिलने वाली है। पावर प्ले में चलेंगे, राशिद को कैसा खेलेंगे वो थोड़ा देखने वाला होगा, लेकिन पावर प्ले में जब तक बैटिंग करेंगे रन मारते रहेंगे। अब हमें पता लग गया सब कुछ, सारे स्टैट्स क्लियर हो गए, माइंड क्लियर हो गया है। थोड़ा स्मॉल लीग की टीम भी तो बनानी है जिसे हमें सेफ भी जाना होता है और एक दो कैलकुलेटिव रिस्क भी लेने होते हैं। स्मॉल लीग जीतना सबसे मुश्किल होता है, ग्रैंड लीग फिर भी ठीक है, पचास रुपए लगे डर नहीं लगता। स्मॉल लीग में लगते हैं लाख लाख रुपए, दो दो लाख रुपए, पांच पांच लाख रुपए, वहां फटलिस होना शुरू होती है। तो खेलना कहाँ पे, माई मास्टर इलेवन पे पचास हजार का गिव अवे फिर से दे रहा हूँ उन लोगों के लिए, मैं खास तौर पे बता रहा हूँ जो comment में बोलते हैं भाई पैसा दो हम खेलना स्टार्ट करना चाहते हैं। पैसा आपको मिल रहा है, डाउनलोड करें माई मास्टर इलेवन, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, रेफर कोड आपके सामने है, सब कुछ आपके हाथ में। इंसान चाहे तो सब कर सकता है, उसके हाथ में सब कुछ है। तो आपके हाथ में क्या है, मैं समझूंगा कि आपके हाथ में कुछ और नहीं, आपका फोन ही हो, <laughs> तो इस चीज का ध्यान रखना।
चलो देखते हैं कि यहाँ पे क्या है। लोएस्ट कमीशन है, जीरो कमीशन के कुछ कॉन्टेस्ट है और उसके अलावा आपको यहाँ पे 24/7 कस्टमर सपोर्ट मिल रहा है, 100% बोनस कॉन्टेस्ट मिल रहे हैं, बहुत ही जानदार ऐप है, लोएस्ट कमीशन है, साथ ही साथ इंस्टेंट विड्रॉल है। जब मैंने इतनी तारीफ करी थी तो डाउनलोड भी कर लें। और देखते क्या रहने वाली है Exchange22 की मेरी आज की प्रिडिक्शन, किसको मैं करूंगा बाय, किसको करूंगा सेल। देखा कल, कल देखो संडे सैटरडे दोनों चार मैच हुए, चारों मैच में मैंने Exchange22 पे भाई पेल ही दिया सबको, इतना जेन्युइन रिजल्ट दिया। रोहित शर्मा को मैंने सेल किया और दिन वाले मैच में मैंने जो हुआ था किसका सीएसके का ना, उसमें मैंने किस किस को सेल किया था, मैंने बाय किया था धोनी को। धोनी ने कैचेस भी पकड़े, दो छक्के भी मारे और बहुत पैसा कमा के दिया। तो Exchange22 पे एकदम बेहतरीन रिजल्ट चल रहा है, बहुत कमाई हो रही है। तो उसकी एक बार देखते हैं आज के मेरे बाय सेल और मल्टी बैगर पिक्स क्या रहने वाले हैं। Exchange22 एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे ना तो कैप्टन बनाना, ना वाइस कैप्टन बनाना, ना 11 प्लेयर लेना, बाय करो, सेल करो, मजा करो। तो चलो मैं आपको बता देता हूं कि आज के मैच में मैं किसे बाय करने वाला हूं। दिल्ली की तरफ से अगर मैं बाय करूंगा आज तो मिचेल मार्श, डेविड वार्नर को मैं आज बाय करूंगा, साथ ही साथ हार्दिक पांड्या को बाय करूंगा। सेल मैं किसके करूंगा, विजय शंकर को मैं सेल कर दूंगा, मोहम्मद शमी को बाय करूंगा, राशिद खान को बाय करूंगा, कुलदीप यादव को भी मैं आज बाय करने की लिस्ट में रखना चाहूंगा क्योंकि ये लोग आज अच्छे खासे पॉइंट्स देने वाले हैं जो मुझे नजर आ रहा है। उसके अलावा आप किस किस को रख सकते हैं मल्टी बैगर में, मिचेल मार्श, डेविड वार्नर, इन दो को रखूंगा, या हार्दिक पांड्या, गिल, ये चार होंगे मेरे मल्टी बैगर पिक्स। डाउनलोड कर लो माई ये Exchange22, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाला हुआ है, वहां से डाउनलोड करोगे। फैंटेसी से बिल्कुल अलग है और बहुत सारी फैंटेसीज आपकी पूरी कर सकता है। रशिया जाना चाहते हैं, यहां से पैसा जीत के जा सकते हैं। पाँच छह हजार रुपये जीतना है यहाँ पे पर डे, कोई मुश्किल बात नहीं है। नॉटी बॉयज जाएं, डाउनलोड करें Exchange22 और खेलना चालू करें यहाँ पे अभी के अभी। अब बनाते हैं हमारी स्मॉल लीग की टीम। स्मॉल लीग टीम बना लेते हैं। बहुत हो गया, मैं बता बता के थक चुका हूँ कि कहाँ पे खेलना है। सीधा टीम बनाते हैं भाई, देखते हैं गुजरात और दिल्ली का मैच होने वाला है, इसमें क्या होने वाला है, मेरी टीम क्या रहने वाली है। क्रिएट टीम, देखो कीपर मैंने अभी आपको क्या बताया, कहाँ गया, फिलिप सॉल्ट, ये रखने वाले हैं। आज मजा आएगा, सा और सॉल्ट में देखना होगा कौन चलेगा कौन नहीं। पहले ऑलराउंडर लिस्ट में चलते हैं, अक्षर पटेल उठाना है, मार्श उठाना है, हार्दिक पांड्या, तीन ऑलराउंडर उठाने ही उठाने हैं। बैटिंग लिस्ट में जाते हैं, डेविड वार्नर को उठा लेते हैं, गिल को उठा लेते हैं। अब तीसरा बैट्समैन है मेन खेल कि तीसरा बैट्समैन हमारा कौन होना चाहिए। कंफ्यूजन लास्ट में, याद है हमने स्कूल में एक चीज तो सबने सीखी होगी कि आसान चीजें पहले करो और हार्ड क्वेश्चन को सबसे लास्ट में करो, जो तुम्हें आता है सबसे पहले वो करो। तो सबसे पहले हम वो प्लेयर उठा लेंगे जो हमें चाहिए चाहिए जो हमें पता है पॉइंट देंगे। नॉर्किया को उठाएंगे, राशिद को उठाएंगे, मोहम्मद शमी को उठा लेंगे। अब हमारे पास दो प्लेयर की जगह है और दो प्लेयर में एक नूर अहमद ले सकते हैं यार, क्योंकि दिल्ली का मिडल ऑर्डर वीक है और यहाँ पे नूर ले रहा है विकेट तो ले ही रहा है एटलीस्ट। सरफराज खान वगैरह खेल रहे होंगे, इसे विकेट दे ही देंगे, रिपल पटेल दे देगा अपना तो एक। अब आते हैं हम एक बैट्समैन की बारी, वो बैट्समैन हमें चाहिए ही चाहिए।
डेविड मिलर को रख सकते हैं, मनीष पांडे, राहुल तेवतिया, अभिनव मनोहर, रिपल पटेल, यश धुल। तो सबसे आसान है डेविड मिलर लेना, कोई टेंशन ही नहीं है। पांच छह की टीम बन गई ना। और एक चेंज आप जेन्युइन चेंज क्या कर सकते हो, नूर अहमद की जगह आप यहाँ पे जा सकते हो रिद्धिमान साहा के लिए। ये चेंज एक अच्छा है क्योंकि एक बैटिंग विकेट मिलने वाली है और मैं मान के चल रहा हूँ बीस पच्चीस वो पॉइंट दे ही देगा, लेकिन अगर नूर अहमद ने दो विकेट ले लिए तो आपकी गुद्दी छिल जाएगी, तो इसलिए आप नूर अहमद के लिए सेफ हो। कैप्टन बहुत आसान है, मिचेल मार्श मेरा कैप्टन रहने वाले हैं, वाइस कैप्टन या तो हार्दिक या अक्षर पटेल, जो आपको अच्छा लगे वो बनाओ। रिस्क लेने वाले लौंडे हो तो गिल या वार्नर में से किसी को बनाना। तो यही मेरे सीवीसी रहने वाले हैं, दो सौ परसेंट सी मेरा मार्श है, मैं इसमें चेंज ही नहीं करूंगा। जिसने वीडियो देखी है उसको मेरा कैप्टन पता है, वाइस कैप्टन मैं आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा, तो ज्वाइन कर लेना। और जिसने नहीं कराया अब तक सब्सक्राइब, वो जरूर करे सब्सक्राइब, और साथ ही साथ टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करें और पैसा कमाएं।